आज के वीडियो में देखिए हम बात करने वाले हैं कॉमर्स स्ट्रीम के अंदर जो सबसे टफेस्ट एग्जाम होता है वो होता है सीए का। अब इस एग्जाम के अंदर देखिए बच्चे बहुत ज़्यादा पास नहीं हो पाते हैं, रिजल्ट कम आता है जैसा कि हम देखते हैं। लेकिन क्या इस एग्जाम के अंदर हम ऑल इंडिया रैंक ला सकते हैं? और एक बार जितने भी बच्चे देखिए इस कोर्स के अंदर अपने आप को एनरोल करते हैं उनके मन में कहीं ना कहीं ये ख्याल जरूर आता है कि यार ऑल इंडिया रैंक की तैयारी क्या की जाए। लेकिन जब वो सिलेबस देखते हैं, बाकी सारी चीज़ें देखते हैं, थोड़ी सी क्लासेस करते हैं, तो उनका ये जो सपना होता है वो इसको छोड़ देते हैं और सिर्फ पास होने की तरफ बढ़ने लगते हैं। लेकिन अगर आपने एक बार सोच लिया कि हम ऑल इंडिया रैंक ला सकते हैं तो आप ज़रूर ला सकते हैं। बस आपको यहाँ पर थोड़ा सा जो है इफेक्टिव वे में अपनी स्टडीज़ को प्लान करना है, आपको यहाँ पर स्मार्ट वर्क करना है हार्ड वर्क के साथ साथ। तो sir how to get all India rank in CA exam, ये हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है। तो इसके लिए देखिए आपको चार मैं बातें बताने वाला हूं और अगर आप इन चार बातों को फॉलो करते हैं सीरियसली आप easily all India rank score कर सकते हैं। और यहां पर आपको एक चीज का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, वो है आपकी कंसिस्टेंसी। ये जो चारों बातें मैं आपको बता रहा हूं इसको आपको कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। कंसिस्टेंटली अगर आप देखिए सेल्फ स्टडी करते हैं सेल्फ डिसिप्लिन के साथ, इन तीन शब्दों को गांठ बांध लीजिए, consistency, self study, self discipline, आप बहुत आसानी से पास ही नहीं ऑल इंडिया रैंक ला सकते हैं। अब सर हमें करना क्या है? तो सबसे पहली चीज देखिए आपको क्या करनी है, आपका सिलेबस है, उस सिलेबस को आपको टाइम पे कंप्लीट करना है। अब जब मैं कहता हूं कि सिलेबस टाइम पे कंप्लीट करना है तो इसका मतलब यह है कि एग्जाम से कम से कम दो महीने पहले आपको अपने सारे सब्जेक्ट को देखिए कंप्लीट कर लेना है। और जब आप सिलेबस को कंप्लीट कर रहे हो उसी साथ साथ आपको एक रिविजन देनी है। तो सबसे पहला जो आपका यहाँ पर देखिए हेल्पिंग टूल रहने वाला है वो है कंप्लीशन ऑफ सिलेबस। आपको पता होना चाहिए कि आपका कोर्स के अंदर कितना सिलेबस है, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, कहां-कहां क्या-क्या चीजें पूछी जा रही हैं, वो आपको सारी कंप्लीट करनी है। सिलेबस कंप्लीट करने का मतलब कई बार बच्चे ये निकाल लेते हैं कि सर हमने सारी वीडियोस देख ली, एक बार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली, that means हमारा सिलेबस हो गया। नहीं सर, ये मतलब नहीं होता। कोई कॉन्सेप्ट आपसे क्या कह रहा है वो कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से पता होना चाहिए, उसकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि उसका क्या मतलब निकल कर आता है। अगर मैं कह रहा हूं जीएसटी के अंदर कि रिवर्स चार्ज की बात है, तो रिवर्स चार्ज का मतलब क्या होता है, क्यों गवर्नमेंट रिवर्स चार्ज को लेकर आई है, किसी पर्टिकुलर सर्विस पर अगर रिवर्स चार्ज लग रहा है तो क्यों लग रहा है, आपको इस तरीके से देखिए रीजनिंग पता होनी चाहिए। और जब आप इस तरीके से अंडरस्टैंडिंग लेते हैं सभी कॉन्सेप्ट की, तब आप देखिए उस कॉन्सेप्ट पे किसी भी तरीके के आए हुए क्वेश्चन को बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि सर हम यहाँ बात कर रहे हैं ऑल इंडिया रैंक की, सिर्फ पास होने की बात नहीं कर रहे हैं। पास होने की बात है तो फिर आप काम चला सकते हो अपना, लेकिन जब आप ऑल इंडिया रैंक ले जा रहे हो तब आपको देखिए मेहनत भी ज्यादा करनी होगी और आपको अंडरस्टैंडिंग भी अच्छे से लेनी होगी। अब सर एक बार हमने देखिए अपना सारा सिलेबस टाइमली कंप्लीट कर दिया, तो इसके बाद आपको क्या करना है कि सर जितने भी टॉपिक्स आपके पास हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स आपके पास हैं, आपको उन सब के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि practice alone makes a man perfect. तो सर आपको ऑलवेज प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चंस की इस तरीके से कि आप उन क्वेश्चंस को एग्जाम में कर रहे हो। क्या मतलब है सर इस बात का? जैसे कि आप देखिए अकाउंट्स के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपको वहां पर काफी सारे वर्किंग नोट्स बनाने पड़ते हैं। तो आप उन वर्किंग नोट्स को इस तरीके से बनाओगे कि आप एग्जाम में लिख रहे हो वर्किंग नोट, तो कि यहां पर जब आप देखिए 50 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे बहुत अच्छे तरीके से, तब जाकर आप उस एक क्वेश्चन को अच्छे से कर पाओगे जो एग्जामिनर आपसे पूछने वाला है। तो उस एक क्वेश्चन को अच्छे से करने के लिए आपको यहाँ पर कम से कम 50-60 क्वेश्चन बहुत अच्छे से करने होंगे, ताकि उस लिमिटेड टाइम फ्रेम के अंदर आप उस क्वेश्चन को कंप्लीट कर पाए। और इस तरीके से कि प्रॉपर वर्किंग नोट्स हो, प्रॉपर कैलकुलेशन हो, प्रॉपर देखिए चीजों को देखकर समझ में आए। 50% प्रिपरेशन 50% प्रेजेंटेशन मैटर करती है आपके एग्जाम के अंदर, और वो प्रेजेंटेशन आपकी तभी डेवलप होती है जब आप घर में जब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हो। तो इस तरीके से करो कि एग्जाम में आप क्वेश्चंस लिख रहे हो। इस चीज का बहुत ज्यादा यहां पर देखिए आपको ध्यान रखना है। Very simple. इसके बाद सर आपको क्या करना है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कम से कम 2 महीने पहले आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए। आपको 5 से 6 रिविजन्स देनी है। सर 5 से 6 रिविजन्स काफी ज्यादा है। जी हाँ भाई, अगर आपको फल बड़ा चाहिए तो मेहनत भी आपको बिल्कुल करनी पड़ेगी। तो 5 से 6 रिविजन्स आपको करनी है। इस एक रिवीजन और सिलेबस कंप्लीशन के बाद मैं बता रहा हूं, इंक्लूड नहीं है, ठीक है जी। और इसके अंदर जब आप यहाँ पर देखिए अपना सिलेबस कंप्लीट कर रहे होंगे तो आपको एक चीज़ बहुत ज़्यादा यहाँ पर करनी है, आपको ये देखना है कि कितने क्वेश्चंस आपके पास जो कि आपको स्टडी मटेरियल में, पास्ट एग्जाम में, आरटीपी में, एमटीपी में मिले हैं, ठीक है जी, वो बहुत अच्छे हैं, कुछ बहुत सिंपल होंगे, कुछ एवरेज होंगे। तो सिंपल वाले क्वेश्चंस आपको आइडेंटिफाई कर लेने हैं, जो क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं उनको आइडेंटिफाई कर लेना है। किसी एक क्वेश्चन के अंदर 2-3 पॉइंट ऐसे हैं जो बहुत अच्छे हैं, बाकी क्वेश्चन एवरेज है, तो उन 2-3 पॉइंट्स को आपको हाईलाइट कर लेना कि यार इस क्वेश्चन के अंदर ये दो बातें हैं, ये दो एडजस्टमेंट्स हैं जो बहुत अच्छी पूछी है इंस्टीट्यूट ने, बाकी सब चीज़ें तो वही है जो बाकी के 70-80% में क्वेश्चन में पूछी गई हैं। तो आप जब इस तरीके से क्वेश्चंस को बाइफर्केट कर लेते हैं तो आपको पता लग जाता है और रिवीजन के टाइम पर कि कौन से क्वेश्चन है मुझे जो दोबारा से हाथ से करने हैं, कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जिन्हें मैं एक बार देख लेता हूं तो भी मुझे सारी चीजें समझ में आ जाती हैं, क्योंकि ये चीजें रिपीटेटिव बार बार एक ही क्वेश्चन में आ रही हैं। तो इस तरीके से बाइफर्केशन आपको करनी है, इसे कहते हैं स्मार्ट स्टडी, ताकि आप कम टाइम में ज्यादा क्वेश्चंस को कर पाओ, ठीक है जी। और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हमेशा हाथ से करना, मैं बार बार कह रहा हूं, ये बहुत जरूरी है। सर जब आप देखिए आखिरी के 2 महीनों में 5 से 6 रिवीजन दे देते हैं, इसके अंदर आपको हर रोज कम से कम एक टेस्ट पेपर लगातार 30 दिन तक देना है। देखिए आपने सारी चीजें करी, आपने कोर्स टाइम पे कंप्लीट किया, आपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी, आपने रिवीजन करी, लेकिन एग्जाम में 3 घंटे के अंदर आप क्या सही तरीके से प्रेजेंट कर पाए? एग्जाम का प्रेशर अलग होता है, आपको 3 घंटे के अंदर क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो वो चीज़ कैसे पता लगेगी? जब आप घर पे खुद देखिए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे इस तरीके से कि एग्जाम में लिख रहे हैं, 3 घंटे के अंदर आपने पेपर सॉल्व किया, आपको समझ में आ जाएगा कि कितना मैं लिख पा रहा हूँ, कितना नहीं लिख पा रहा हूँ, कहाँ कहाँ पर चीज़ें हैं जो मिस हो रही हैं, कहाँ कहाँ पर मैं इंप्रूवमेंट कर सकता हूँ। तो जब आप देखिए टेस्ट पेपर देते हैं तब ये चीज़ निकल कर बाहर आती है और वहां पर आपको समझ में आता है कि कहाँ कहाँ पर स्कोप है जहां मैं इंप्रूवमेंट कर सकता हूँ। तो आपको कम से कम देखिए 30 दिनों तक हर रोज एक टेस्ट पेपर देना है। एवरेज निकाली जाए तो एक सब्जेक्ट के ऊपर आपको देखिए 6 से 7 टेस्ट पेपर जो हैं वो जरूर देने हैं। और अगर आप इनको खुद चेक करते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं चेक करते हैं तो आप हमारे से भी कर सकते हैं, या और भी देखिए बहुत सारे ऐसे पर्सन हैं, बहुत सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन हैं जहां पर आप इन चीजों को कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट जरूर देना है।
वेबसाइट का लिंक देखिए आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ई स्कॉलर्स हमारी वेबसाइट है। इसके साथ साथ triple eight triple eight zero four zero two हमारा नंबर है देखिए, जहां पर आप देखिए कोर्सेज की इंक्वायरी कर सकते हैं। हमारी सपोर्ट टीम, काउंसलर्स जहां आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए, जिसके अंदर हमने देखा कि किस तरीके से हम ऑल इंडिया रैंक को स्कोर कर सकते हैं, जो कि हंड्रेड परसेंट अचीवेबल है, प्रोवाइडेड कि आप देखिए शिद्दत के साथ इस चीज़ को फॉलो करें, पैशन अपना लगाएं कि हाँ सर मुझे करना है तो करना है। ध्यान रखिएगा, कंसिस्टेंटली सेल्फ डिसिप्लिन के साथ सेल्फ स्टडी करेंगे तो बहुत आसानी से ये हो पाएगा। तो मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।